Hello and welcome friends, मेरे YouTube channel desi chulha with Saroj में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, थोड़ा सा मौसम चेंज होना शुरू हो गया है, अब थोड़ी सर्दियाँ शुरू हो गई हैं, तो हम अक्सर चाय बना करके पीते हैं दिन में एक बार दो बार। तो मैंने सोचा आपके साथ आज मैं चाय बनाने की रेसिपी शेयर करूँ, एक परफेक्ट और बढ़िया तरीके की चाय किस तरह से बनाई जाती है। तो फ्रेंड्स आइए देख लेते हैं हम इसको किस तरह से बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, परफेक्ट चाय तभी बनेगी जब हम उसके पानी को अच्छे से पकाएंगे और उस चाय को भी बहुत अच्छे से पकाएंगे। अगर हम सही से नहीं पकाएंगे इस चाय को तो हमारी चाय में टेस्ट नहीं आएगा। तो इसके साथ ही मुझे एक किस्सा याद आता है। जब मैं बहुत छोटी थी, मेरे ख्याल से मैं सिक्स सेवन्थ में पढ़ती होंगी, तो मेरी मम्मी कहीं गई हुई थी। तो मेरे दादाजी ने कहा कि बेटा मेरे लिए एक कप चाय बना के लिया। तो मैंने कभी चाय बनाई नहीं थी, लेकिन बनते हुए घर में देखी थी कि मम्मी किस तरह से बनाती हैं। तो मैंने कहा चलो ठीक है, मैं बना करके लाती हूँ। मैं ये चाय पीतल के भगोने में बना रही हूँ, एल्युमिनियम के भगोने में चाय नहीं बनानी चाहिए फ्रेंड्स, आप स्टील के भगोने में बना सकते हैं अगर पीतल का भगोना आपके पास नहीं है। तो यहाँ पर मैं तीन कप चाय बना रही हूँ। इसके लिए मैंने तीन कप इसमें पानी ऐड कर दिया है और उसके बाद मैं गैस को ऑन कर दूँगी।
अब मैं इसके अंदर एक छोटी ilaichi, जिसको हरी ilaichi भी बोलते हैं, उसका मुंह खोल करके इसमें ऐड कर दूंगी और साथ में एक long भी मसल करके डाल दूंगी।
long डालने से ही चाय बहुत अच्छी हो जाएगी, जो हमारे गले के लिए बहुत फ़ायदा करेगी और हमें अगर हल्की फुल्की सर्दी जुकाम खांसी वगैरह है तो उसको भी ठीक करेगी। एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा ले लेंगे हम, एक इंच के करीब। उसको मैंने छील लिया है, छील करके अच्छे से वॉश कर लिया है और उसको मैं इसमें कूट करके ऐड कर दूंगी। अदरक को आप छील करके ही ऐड करें फ्रेंड्स, छिलके के साथ अदरक को चाय में ना डालें, क्योंकि आजकल छिलके के ऊपर केमिकल लगा होता है, केमिकल में धुली हुई अदरक आती है जो स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होती है। ये देखिए, ये मेरी अदरक कुट चुकी है। अब मैं इसमें इसको ऐड कर दूँगी। इसमें मैं दो तुलसी के पत्ते भी ऐड कर दूँगी। ये देखिए, इस तरह से तोड़ करके। तो मैं चाय बनाने के लिए गई और मैंने गैस के ऊपर दो कप के करीब पानी रखा और उसमें मैंने थोड़ी सी अदरक कूट के डाल दी, पत्ती डाल दी, चीनी डाल दी और दूध डाल दिया और सिम गैस पे करके आके बैठ गई। तो दादाजी बोले कि चाय नहीं बना रही? तो मैंने कहा हाँ मैं बनाने रखाई हूँ, अभी थोड़ी देर में मैं लेके आऊँगी। तो दादाजी ने कहा चलो ठीक है। अब हम इसके अंदर चाय की पत्ती ऐड करेंगे। मैं ये दो छोटे चम्मच चाय की पत्ती ऐड कर रही हूँ। अगर आप स्ट्रॉन्ग चाय पीते हैं तो आप इसमें तीन चम्मच छोटे डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो चम्मच ही ऐड की है। अब मैं इसको मीडियम गैस पर कम से कम पाँच मिनट तक अच्छे से पकने दूंगी, ताकि चाय की पत्ती अपना अच्छे से कलर छोड़ दे और चाय कच्ची न रह जाए, मेरी चाय पक करके अच्छे से तैयार हो जाए। और इसमें मैं तीन छोटे चम्मच चीनी ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर मैं खांड यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मेरे घर में खांड यूज़ होता है, आप चीनी भी डाल सकते हैं। बाकी खांड खाएंगे तो खांड ज़्यादा बेटर होता है। ये देखिए, इसको अब मैं आराम से कम से कम तीन चार पाँच मिनट तक उबलने दूँगी। तो मेरे दादाजी ने बोला मुझे चाय बनाने के लिए, तो मैं पाँच मिनट के बाद उसको चाय को छान करके ले आई कि लो दादाजी चाय ले लो, चाय पी लो। उन्होंने जब चाय पी तो उन्होंने कहा बिल्कुल अच्छी चाय नहीं बनाई है, तेरे को चाय बनानी नहीं आती है, मैं तुझे बना चाय बनाना सिखाऊंगा। मैंने कहा चलो ठीक है। तो उन्होंने बताया कि पहले पानी को खूब अच्छे से पकाओ, जब पानी खूब अच्छे से पक जाएगा उसके बाद उसमें चीनी पत्ती कुछ भी ऐड करो, उससे पहले कच्चे पानी के अंदर कुछ भी ऐड नहीं करना चाहिए। मेरी चाय को पकते हुए कम से कम पाँच छः मिनट हो गए हैं और ये बहुत अच्छे से पक चुकी है। अब मैं इसमें दूध ऐड करूँगी। यहाँ पर मैं तीन कप चाय बना रही हूँ, उसके हिसाब से मैं डेढ़ कप दूध इसमें ऐड कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर तीन कप पानी यूज़ किया है और डेढ़ कप मैं इसमें दूध ऐड कर रही हूँ। कुछ पानी मेरा जल जाएगा, जिसके हिसाब से मेरे तीन कप चाय तैयार हो जाएगी। ये देखिए, अब इसमें बहुत अच्छे से उबाल आ गया है और ये बहुत ही बढ़िया कलर की चाय बन करके तैयार हो रही है। ये देखिए, तो उन्होंने मुझे बोला कि पानी को खूब अच्छे से पकाते हैं सबसे पहले। अगर पानी कच्चा रह जाएगा और उसमें तुमने कच्चे में सब चीज़ें डाल दी तो उस चाय में टेस्ट नहीं आएगा। तो फिर मैंने अगले दिन उनके लिए चाय बनाई, तो उस दिन उन्होंने मेरी बहुत तारीफ़ करी क्योंकि मैंने पानी को खूब अच्छे से उबाला, खूब अच्छे से पकाया। उसके बाद चीनी पत्ती चीनी पत्ती, अदरक वगैरह सब कुछ डाल करके और उसके बाद भी मैंने उसको खूब पकाया। दूध मैंने बहुत बाद में डाला, कम से कम पाँच सात मिनट तक खूब अच्छे से पकाया मीडियम गैस पर। और उसके बाद मैं दूध डाल करके जब बना के लाई तो उन्होंने मेरी बहुत तारीफ़ करी कि हाँ देख, इस तरह से चाय बनाई जाती है। तो मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस वो रहा था जिसमें मेरी चाय अच्छी नहीं बनी थी, लेकिन सेकंड में मेरे को मेरे दादाजी ने बताया तो उस तरह से मैंने बनाया तो मेरी चाय बहुत अच्छी बनी और उन्होंने मुँह से अपनी तारीफ़ करी थी। उस समय उनका तारीफ़ करना मेरे लिए एक अवार्ड था और मैं बहुत खुश हुई। अब हमारी चाय बन करके तैयार हो चुकी है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको तीन चार मिनट पाँच मिनट हो चुके हैं उबलते हुए और इसका बहुत अच्छा कलर आ चुका है। अब हम इसको किसी बर्तन में छान लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो फ्रेंड्स, ये एक बहुत ही बढ़िया और एक परफेक्ट तरीका है चाय बनाने का। अगर आप इस तरह से चाय बनाएंगे तो आपकी चाय बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होगी। ये इतनी टेस्टी चाय बन करके तैयार होती है कि जो भी आपकी चाय को पिएगा वो आपकी चाय की तारीफ़ ज़रूर करेगा। और आपको अगर हल्की फुल्की खांसी, ज़ुकाम या गले की प्रॉब्लम है तो वो भी अदरक और तुलसी की चाय से ठीक हो जाएगी। अब हम इसको कप में डाल करके किसी भी चीज़ के साथ सर्व करेंगे, जो भी आपको पसंद हो, बिस्किट, परांठे, मट्ठी या फिर रस। मैं यहाँ पर मट्ठी और रस के साथ सर्व कर रही हूँ। जो भी जिसको खाना है वो अपनी पसंद के अनुसार खा लेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको साथ-साथ मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching, bye bye and take care.